जय हिंद साथियों, मैं उत्तम चौहान आप सभी का स्वागत करता हूं। देखिए आज की जो वीडियो है इसके अंदर हम सीईटी की cut off के बारे में डिस्कस करेंगे। हालांकि इसका कोई मतलब नहीं बनता है क्योंकि 40 और 50 का क्वालिफाइंग जो है सरकार ने कर रखा है। फिर भी मैं आपको ये बताऊंगा कि आप किस पोस्ट के लिए कितने नंबर अगर आपके पास हैं और इस पोस्ट के लिए आप एग्ज़ाम दे सकते हो। ठीक है, पोस्ट वाइज आपको अलग अलग cut off बताऊंगा। सबसे बड़ी बात, ऑफिशियल answer key जैसे ही आई थी उसके बाद सबकी हवा टाइट हो गई थी। जो जो सत्तर क्वेश्चन ठीक बता रहा था वो पचास से पचपन के बीच में आ गया था। ठीक है, जो अस्सी बता रहा था वो पैंसठ से सत्तर के बीच में आ गया था। मतलब लगभग पाँच से छः तो खुद hssc ने गलत कर रखे थे और या कुछ आ, मतलब अलग अलग answer keys की वजह से कोई यूट्यूबर दे रहा था वो ज़्यादा नंबर बता रहे थे, लेकिन वो कम हो गए हैं, ये बिल्कुल ठीक है। हालांकि बहुत से स्टूडेंट नेगेटिव स्टूडेंट आएंगे कि आपको कुछ नहीं पता, ये तो ऐसे ही होता रहता है, बहुत ज़्यादा है बच्चों के नंबर, ये है वो है, बहुत सी बातें आएंगी, तो मैं उनके ऊपर गौर नहीं करता। ऑब्जेक्शन वाले और गलत क्वेश्चन वालों का क्या होगा? देखिए मैंने पिछली वीडियो में आपको ये बताया था, जब मैं ऑब्जेक्शन लगवा रहा था आपको क्वेश्चन के प्रूफ भी मैंने आपको दिए हैं, सारे के सारे जितने भी प्रूफ बनते हैं हमारे telegram channel उत्तम अकेडमी पर मैंने सारे प्रूफ डाले थे। लेकिन बहुत से कह रहे थे कि ऐसा कुछ नहीं होता कि ऑब्जेक्शन लगाने वालों को ही मार्क्स मिलेंगे। भी बिल्कुल ठीक बात है, ये कोई कहीं पर कंफर्म करके देख लेना ये बात, ठीक है। बहुत से कह रहे थे कि आपको कुछ नहीं पता, अगर जिसने ऑब्जेक्शन नहीं लगाया उसको मार्क्स नहीं मिलेंगे, बस एक शर्त पर, अगर answer key रिवाइज हो जाती है, अगर बोर्ड पूरी answer key रिवाइज कर देता तो फिर सारे के सारे के बढ़ेंगे, चाहे उसने ऑब्जेक्शन लगाया चाहे नहीं लगाया। गलत प्रश्न वालों को सभी को नंबर मिलेंगे, ये बात बिल्कुल ठीक है। देखिए जो भी क्वेश्चन गलत है, मान के चलो अब क्वेश्चन ही गलत है तो उसका ऑब्जेक्शन क्या लगेगा, क्योंकि ऑब्जेक्शन तो जब लगेगा जब ऑप्शन होगा कुछ भी, ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्शन ऑप्शन पे ही तो लगाओगे भी ये ऑप्शन ठीक है। गलत वाले का कोई ऑब्जेक्शन नहीं लगा, मैंने आपको बता दिया था कि गलत का ऑब्जेक्शन नहीं लगाना। इनके नंबर बढ़ेंगे जिन्होंने ऑब्जेक्शन लगाया है। अगर answer key रिवाइज होती है तो सभी के नंबर बढ़ेंगे, ये तो थी पहली बात। और ज़्यादा क्वेश्चन नहीं थे, दो तीन चार क्वेश्चन ही थे जिस पे ऑब्जेक्शन लगे हैं। हालांकि बच्चों ने प्रत्येक शिफ्ट से, एक लड़के का तो मेरे पास मतलब स्क्रीनशॉट आया था, तेरह सौ रुपये फीस कटवा दी, मतलब तेरह क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन लगा दिया। अरे भाई मूर्ख आदमी, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। चलो कोई नहीं, जो भी किया अच्छा किया। result कब आएगा, अगला पेपर कब होगा, ये सारी बातें मैं आपको बताऊंगा। ऑफिशियल की के बाद जो है cut off क्या रही है, normalisation, असली खेल तो अभी बाकी है भाई, जो गवर्नमेंट का असली खेल है, जो बोर्ड का असली खेल है normalisation, वो अभी बाकी है। मायूस ना हो, क्योंकि बहुत सा देखा गया है, एक शिफ्ट पर्टिकुलर शिफ्ट का नाम नहीं लूँगा, नाम लेते ये कहेंगे कि सभी शिफ्ट हार्ड थी। भाई देखो सभी शिफ्ट ईजी थी, सबसे पहले तो मैं बता देता हूँ, लेकिन ईजी शिफ्ट्स में सबसे हार्ड कौन सी थी उसकी मैं बात करूँगा, ठीक है। तो उसके normalisation होने के बाद आठ से नौ नंबर बढ़ेंगे भाई, ये चीज़ देखने को मिली है। आठ से नौ नंबर खुद मैंने सर्वे किया है, बहुत से स्टूडेंट से पूछा है, उस जो पर्टिकुलर शिफ्ट थी, मैं नाम उसका बताऊंगा, उस शिफ्ट में बहुत कम मार्क्स बन रहे हैं, मतलब 60 प्लस बहुत ही कम बच्चों को देखने को मिल रहे हैं, एक पर्टिकुलर शिफ्ट है, ठीक है। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वो कर लें ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन मिल जाए, और हमारे telegram channel उत्तम अकेडमी पर को ज्वाइन कर लें ताकि आपको सारी की सारी update भी मिलती रहे और बहुत सा अच्छा कंटेंट और मटेरियल भी मैं वहाँ पर डालता रहता हूँ। सबसे पहले तो मैं normalisation की बात करता हूँ, normalisation किसको मिलेगा वो बात करता हूँ। हालांकि देखिए वो अपना अपना मानना है, मैं मेरे मानने की वजह से कह रहा हूँ। हालांकि बच्चे कमेंट करेंगे कि ये आपका होगा इसीलिए कह रहे हो आप, भाई मेरा नहीं है, मेरी शिफ्ट नहीं है ये जिसके बारे में मैं बताऊंगा। देखिए छः की मॉर्निंग शिफ्ट, ये बात मैंने पहले भी बताई थी क्योंकि जब एग्ज़ाम निकल के आया था ना छः की मॉर्निंग शिफ्ट का, वो वास्तव में हार्ड था। और अब जब छः की मॉर्निंग शिफ्ट के क्यों मतलब बच्चों से क्वेश्चन पूछे गए तो भी साठ से ऊपर बहुत कम बच्चे जा रहे हैं। कहने का मतलब सबसे हार्ड शिफ्ट जो है वो ये थी, और सभी हार्ड थी भाई, मैं ये नहीं कह रहा कि छः की इवनिंग हार्ड नहीं थी, पाँच की मॉर्निंग हार्ड नहीं थी, ये भी हार्ड थी, पाँच की इवनिंग भी हार्ड थी, ठीक है। आप अपनी अपनी आप आपकी मान लेता हूँ मैं सभी की, तो सभी शिफ्ट हार्ड थी, लेकिन ज़्यादा हार्ड कौन थी, छः की मॉर्निंग हार्ड थी। और इसके मार्क्स मान के चलना आप कम से कम आठ से नौ नंबर बढ़ेंगे। और आप इस स्क्रीनशॉट ले लो जी, मेरे को दिखा देना लास्ट में जब आपका result आए। छः इवनिंग के जो ना, छः इवनिंग के जो मार्क्स जो बढ़ेंगे वो आपके लगभग ये मान के चलो तीन से चार मार्क्स बढ़ेंगे, तीन से चार नॉर्मलाइज मार्क बढ़ेंगे। पाँच मॉर्निंग के और पाँच इवनिंग के, इनके एक दो मार्क्स बढ़ भी सकते हैं और एक दो मार्क्स घट भी सकते हैं, क्योंकि normalisation में दोनों काम हो सकते हैं, या परसेंटाइल मेथड यूज करेंगे, जो भी यूज करेंगे दोनों काम हो सकते हैं, ठीक है। इन दोनों शिफ्ट्स में से इसका एक आधा नंबर बढ़ने के चांसेस है पाँच नवंबर वालों का, क्योंकि उनका पहला शिफ्ट थी और इनको पैटर्न का पता नहीं था। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि hssc वालों ने मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग इनमें ठोके हैं क्वेश्चन, अच्छे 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 मार्क्स प्राप्त किए हैं, अच्छे क्वेश्चन ठीक किए हैं, ठीक है। तो ये वाली बात ठीक नहीं है। तो पाँच मॉर्निंग का लगभग ईजी ही कह सकता हूँ, अपनी नज़र में सबका हार्ड है, आपका हार्ड है भाई, ठीक है, बुरा मत मानना कोई भी, ये भी हार्ड है। लेकिन मैंने आपको बता दिया इन दो शिफ्ट्स के बारे में। पाँच मॉर्निंग के आठ से नौ और छः इवनिंग के तीन से चार क्वेश्चन बढ़ेंगे। answer key आने के बाद भी एक बात क्लियर हो चुकी है, ठीक है। हाँ, पाँच मॉर्निंग के चार से पाँच क्वेश्चन गलत थे, वो मार्क्स बढ़ सकते हैं जिसने ऑब्जेक्शन लगाए हैं, ये बात बिल्कुल ठीक है। चलो normalisation वाली बात होगी, सभी के बढ़ेंगे, ज़्यादा पाँच छः मॉर्निंग के बढ़ेंगे, ठीक है। पाँच मॉर्निंग के सबसे ज़्यादा ऑब्जेक्शन क्लेम होंगे, ये भी बात बिल्कुल ठीक है। अब मैं बात करता हूँ अलग अलग शिफ्ट की cut off की। सबसे पहले तो मैं बता देता हूँ जिसके पचास प्लस भी है ना, वो भी तैयारी करो, क्योंकि ऐसी ऐसी पोस्ट्स हैं जिनमें पचास प्लस वालों का भी नंबर आएगा, फ्री वालों का भी। दूसरी बात मैं बता रहा हूँ, जो टेक्निकल या डिप्लोमा होल्डर हैं, जो भी डिप्लोमा होल्डर हैं, फिर कह रहा हूँ मैं आपको, डिप्लोमा होल्डर में चाहे वो बी टेक है, चाहे वो एम पी एच डब्ल्यू है, चाहे स्टाफ नर्स है, चाहे कोई भी डिप्लोमा है, उनको एक बात याद रखना, जो भी क्वालिफाई करता है सभी के नंबर आएंगे। क्वालिफाई कर लेना आप, क्वालिफाई कर लेना, क्वालिफाई करने पर आपके सभी का दूसरा पेपर देने का मौका मिलेगा चार गुना में, ठीक है। चाहे वो बी टेक है, चाहे वो डिप्लोमा होल्डर आईटीआई है, चाहे कोई भी है, क्योंकि डिप्लोमा होल्डर्स की संख्या इतनी ही होती है कि चार गुना ही आए, ठीक है। और चार गुना संख्या ज़्यादा होगी तो वो चालीस नंबर नहीं ले पाएंगे, पचास नंबर नहीं ले पाएंगे, ठीक है। रिजर्व के लिए चालीस और जनरल के लिए पचास नंबर वो नहीं ले पाएंगे, तो इनका सभी का नंबर आएगा भाई। डिप्लोमा होल्डर वालों के लिए कोई cut off नहीं है, क्वालिफाई इनके लिए क्वालिफाई करो और अगले पेपर की तैयारी करो अच्छे तरीके से। result आपका 20 दिसंबर से 25 दिसंबर के बीच में, यानी कि दिसंबर लास्ट तक आपका result आ लेगा, ठीक है। अगला पेपर की अगर मैं बात करूँ तो फरवरी में अगला पेपर भाई आपका, याद रखना ये डी ग्रुप का नहीं है फरवरी में, डी ग्रुप का अप्रैल मई में चला गया है। अब फेब के अंदर किसका एग्जाम होगा, आपका सीईटी का दूसरा एग्जाम होगा। सबसे पहले चांस है haryana पुलिस की पोस्ट आए, कोई भी पोस्ट आ सकती है। अब पोस्ट वाइज दिखाता हूँ मैं, बिना डिप्लोमा होल्डर वालों की बात कर रहा हूँ मैं, जो जनरल बारहवीं और ग्रेजुएशन है। अब देखिएगा पोस्ट वाइज मैं बताता हूँ cut off क्या रहने वाली है। जैसे कि ए एल एम है, इनका तो डिप्लोमा होल्डर है ये, इन ये तो सभी, सभी क्वालिफाई करने वाले सभी जो हैं, सभी क्वालिफाई करने वाले जो हैं कैपेबल होंगे। उसके बाद कैनल पटवारी, ग्राम सचिव, ग्राम सचिव, पटवारी, कैनाल पटवारी और वैसा पटवारी, इन सभी की इकट्ठी पोस्ट होंगी और एक एग्जाम होगा भाई। ये बात मैंने बिल्कुल अच्छे से क्लियर की है, ठीक है। सिंचाई विभाग ऑपरेटर, इसका भी एक ही पेपर होगा, मतलब सेम सेम वाले जितने भी हैं उनका एक पेपर होगा। ग्रेजुएशन होना चाहिए लेकिन उनका सभी का, ठीक है। तो इन ग्रेजुएशन पोस्ट्स का ये जो है लगभग ये मान के चलो चार हज़ार पोस्ट बन जाएंगी ये, ठीक है। और चार हज़ार का चार गुना, क्योंकि सरकार अभी चार गुना पे है, सोलह हज़ार बच्चे हो गए। और सोलह हज़ार बच्चे यानी कि इन पोस्ट के लिए आप ये बात मान के चलो ग्राम सचिव, पटवारी, कैनाल पटवारी, जिस भी बच्चे के पैंसठ प्लस नंबर बन रहे हैं, जिस भी बच्चे के पैंसठ प्लस नंबर बन रहे हैं, इस cut off को ध्यान में रखते हुए वो तैयारी करें भी, ठीक है। Normalisation की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, ये मैं रो स्कोर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। रो स्कोर की बात कर रहा हूँ, नॉर्मलाइज आपका हो जाएगा। जैसे मान कर चलो कोई छः मॉर्निंग वाला है तो वो साठ प्लस वाला भी तैयारी करो, क्योंकि हो सकता है उसके सात आठ नंबर इंक्रीज हो जाए, ठीक है। हो सकता है छः इवनिंग वाले के नंबर इंक्रीज हो जाए, ठीक है। तो पैंसठ प्लस वाला मैं यही कहूँगा कि पैंसठ, साठ से पैंसठ कर दो आप यहाँ पर, ताकि normalisation में भी आपको बेनिफिट मिल जाए। साठ से पैंसठ वाले इन पोस्ट के लिए तैयारी करो, क्योंकि ये पोस्ट ग्राम सचिव, पटवारी, कैनाल पटवारी, इनकी जो है लगभग चार हज़ार पोस्ट हो जाएंगी और चार हज़ार पोस्ट में जो है पैंसठ नंबर वालों का नंबर आ जाएगा। इतने बच्चे नहीं होते, क्योंकि सत्तर प्लस वाले बच्चे जो है पाँच हज़ार ही पाएंगे। उसके बाद जो बच्चे बचेंगे वो यही आएंगे। उसके बाद मैं बात करता हूँ, एक haryana पुलिस की बात कर लेता हूँ। haryana पुलिस जितने भी बच्चों की, जिस भी बच्चे की हाइट पाँच सात है और उम्र जो है पच्चीस साल से पहले है, वो आंख मीच के haryana पुलिस की तैयारी करे। अगर उसकी रिजर्व कैटेगरी में चालीस और जनरल कैटेगरी में पचास है, क्योंकि haryana पुलिस वाले के लिए मैं बता देता हूँ, सात से आठ गुना बच्चों का दूसरा पेपर लिया जाएगा, दस गुना का भी लिया जा सकता है क्योंकि फिजिकल वाला रेशियो रहेगा, ठीक है। तो जो भी क्वालिफाई करेगा वही haryana पुलिस की तैयारी कर लो भाई। और haryana पुलिस की पोस्ट सबसे पहले आएगी, ये बिल्कुल क्लियर हो चुकी है बात जी, वो मार्च में आए भाई, ठीक है। उसके बाद मैं बात करता हूँ वी एल डी ए, ये डिप्लोमा है, मतलब डिप्लोमे वाली पोस्ट है। क्लर्क की बात करता हूँ मैं, क्लर्क, क्लर्क की पोस्ट लगभग छब्बीस सौ से सताईस सौ के बीच में मानी जा रही है। मान के चलो मैं क्लर्क की पोस्ट जो है ना, ये मैं क्लर्क की बात कर रहा हूँ, क्लर्क की, ठीक है, सिविल जेई वगैरह मैंने कर दिया है। ये जो क्लर्क की पोस्ट जो आएंगी लगभग अप्रैल मई में ये पोस्ट आएंगी, ठीक है। क्लर्क की पोस्ट लगभग तीन हज़ार के करीब आएंगी। तीन हज़ार को चार गुना करता हूँ तो मैं बारह हज़ार हो जाते हैं। चलो कोई नहीं, आप ये कहोगे कि सर इसमें पच्चीस सौ बहत्तर दे रखे हैं तो आप ग्यारह हज़ार मान लो, ठीक है। अब ये ग्यारह हज़ार जब तक पोस्ट आएंगी ना, जब तक बच्चों, बच्चे जो हैं haryana पुलिस का दे चुके होंगे, और भी एग्जाम ग्राम सचिव पटवारी का दे चुके होंगे, और भी एग्जाम दे चुके होंगे, मतलब वो उनका cet जो है अनक्वालीफाई हो चुका होगा, क्योंकि जो एक पोस्ट को फिल कर लेगा उसका cet अनक्वालीफाई हो जाएगा, ठीक है। फिर ये क्लर्क वाले जितने भी बच्चे बचेंगे वो भी मान के चलना पैंसठ प्लस वाले तैयारी रखना भाई अपनी। इतना ज़्यादा बड़ा प्रोग्राम नहीं होने वाला, मैं पहले भी बताता था कि इतनी ज़्यादा cut off अस्सी नब्बे cut off सत्तर पिचहत्तर cut off नहीं जाएगी, ये वाले याद रखना। हो सकता है कई से बच्चे ये कहेंगे ना जी ऐसा नहीं है, हर बार जाती है, बहुत ज़्यादा जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। एग्ज़ाम अच्छा था, जो पोर्शन ईजी था वो ईजी था, लेकिन हार्ड भी था, ठीक है। आप ईजी की तरफ मत देखो, हार्ड की तरफ भी देखो, और answer key आने के बाद सभी को पता चल गया होगा। कुछ पोस्ट हैं जिनकी संख्या बहुत कम है, जैसे कि ग्रुप सी की पोस्ट अफसरों जैसी, जैसे अकाउंटेंट है, एग्रीकल्चर इंस्पेक्टर है, टैक्स इंस्पेक्टर है, ये वाली पोस्ट, इन वाली पोस्ट को आप भूल जाओ एक बार के लिए। जिन भी बच्चों के अस्सी प्लस नंबर बनते हैं ना वो, या फिर पिचहत्तर प्लस नंबर बनते हैं, केवल वो ये बच्चे ही इन पोस्ट को अप्लाई कर सकेंगे, ठीक है। ये कम पोस्ट हैं, इनको मर्ज करके एक एग्जाम लिया जाएगा, इन सभी पोस्ट का एक एग्जाम लिया जाएगा। इनमें आप सत्तर प्लस नंबर हैं तो आपका नंबर पड़ जाएगा। तो आप ये मान कर चलो, आप अगर क्वालिफाई हो तो भी कहीं ना कहीं फिट होगे, अगर आपके पास साठ नंबर हैं तो भी आप कहीं ना कहीं फिट होगे, अगर आपके पास पैंसठ नंबर हैं तो भी आप, तो डिमोरलाइज ना हो, अगले पेपर की तैयारी करें, ठीक है। हम चाहते हैं कि क्वालिफाई हो, लेकिन सरकार क्वालिफाई नहीं करेगी, ये बात वो कर क्लियर कर चुकी है, ठीक है।
तो आपके लिए आज के लिए यही इन्फॉर्मेशन थी, मैंने आपको बता दिया, आपको अच्छी लगे। देखिए ये मेरे मानना है, बहुत सी चीज़ों के ऊपर जो है रिसर्च की गई है, उसके बाद मैंने आपको डाला है। Normalisation का खेला वो भी होगा, बहुत अच्छा खेल होगा normalisation का, नंबर बहुत ज़्यादा एक शिफ्ट के सात से आठ क्वेश्चन जो है वो बढ़ेंगे। फिर कह रहा हूँ ऑफिशियल answer key के बाद हवा टाइट हो गई है। सभी पोस्ट की cut off मैंने आपको बता दी है। आप पचास प्लस भी तैयारी करो, आप साठ प्लस भी तैयारी करो, आप पैंसठ प्लस भी तैयारी करो, आपका नंबर कहीं ना कहीं पड़ेगा, आपको जॉब ज़रूर मिलेगी। cet एक अच्छा मतलब आप ये मान सकते हो प्लेटफॉर्म है। वीडियो दोस्तों आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद साथियों।